Hello Indian football fans, welcome to another video of ISL Transfer Market. And if you are new to the channel, please make sure that you subscribe the channel. And also you can watch the video with English subtitles if you can't understand Hindi language. तो आज की पहली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है Chennaiyin FC के यंग मिडफील्डर जीतेश्वर सिंह से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि जीतेश्वर सिंह का ये सीज़न का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है Chennaiyin FC के साथ और काफ़ी क्लब्स इंटरेस्टेड थी उनको साइन करने के लिए। लेकिन मैं आप सभी को बता दूं कि अभी अभी एक अपडेट निकल के आई है कि Chennaiyin FC नहीं चाहती है कि जीतेश्वर सिंह किसी और क्लब के लिए साइन करे और हमें नेक्स्ट सीज़न भी जीतेश्वर सिंह Chennaiyin FC के लिए ही खेलते हुए दिखाई देंगे। तो मेरे हिसाब से तो ये काफ़ी अच्छी अपडेट है Chennaiyin FC फैंस के लिए। अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जमशेदपुर एफसी के 19 year old left winger Mohammad Sanan से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि करंट सीज़न में मोहम्मद सनन काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं जमशेदपुर एफसी के लिए। उन्होंने 17 मैचेस खेलते हुए तीन गोल कॉन्ट्रीब्यूशंस प्रोवाइड किया है जमशेदपुर एफसी के लिए। हालांकि हम गोल कॉन्ट्रीब्यूशंस को भी छोड़ दें तो उनकी बाकी की स्किल्स भी काफ़ी अच्छी है, उनका पेस काफ़ी अच्छा है, ड्रिबलिंग स्किल्स काफ़ी अच्छी है और वो हमेशा हंड्रेड परसेंट देते हैं मैच में, और इसलिए काफ़ी क्लब्स और काफ़ी लोग इम्प्रेस्ड हुए थे सनन से। और मैं आप सभी को बता दूं कि मोहन बगान सुपर जायंट्स की स्काउटिंग टीम भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस्ड है मोहम्मद सनन के परफॉर्मेंस से और हमें next season Mohammad Sanan Mohun Bagan Super Giants के लिए खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। और मैं आप सभी को ये भी बता दूं कि मोहम्मद सनन का कॉन्ट्रैक्ट जमशेदपुर एफसी के साथ 2026 सीज़न तक है। तो अगर मोहन बगान सुपर जायंट्स सनन को साइन करना चाहेगी तो उन्हें काफ़ी बढ़िया ट्रांसफ़र फ़ी पे करना पड़ेगा जमशेदपुर एफसी को। अगली अपडेट निकल के आ रही है Northeast United FC के 33 year old Moroccan defensive midfielder Ali Bemammer से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि अली बेमामर का performance Northeast United FC के साथ ये सीज़न काफ़ी अच्छा रहा है। वो one of the most important players रहे हैं Northeast United FC के लिए। और मैं आप सभी को बता दूं कि बेमामर का contract Northeast United FC के साथ ये सीज़न तक ही है। और ये भी सुनने में आ रहा है कि कुछ आईएसएल क्लब्स ने इंटरेस्ट दिखाया है अली बेमामर को साइन करने के लिए। और मैं आप सभी को एक और चीज़ बता दूं कि Northeast United FC भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड है उनका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड करने के लिए। अब देखने वाली बात रहेगी कि नेक्स्ट सीज़न अली बेमामर किस क्लब के लिए खेलते हैं, क्योंकि काफ़ी क्लब्स रेस में है उनको साइन करने के लिए। अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है केरला ब्लास्टर्स के 27 year old Indian midfielder Danish Farooq से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि लास्ट सीज़न केरला ब्लास्टर्स ने दानिश फारूक को बेंगलुरु एफसी से साइन किया था और उन्होंने तीन इयर्स के कॉन्ट्रैक्ट पे दानिश फारूक को साइन किया था। और मैं आप सभी को बता दूं कि करंटली उन्होंने काफ़ी इंप्रेस किया है Chennaiyin FC के मैनेजमेंट को और Chennaiyin FC ने इंटरेस्ट दिखाया है दानिश फारूक को नेक्स्ट सीज़न के लिए साइन करने के लिए। लेकिन दानिश फारूक का कॉन्ट्रैक्ट केरला ब्लास्टर्स के साथ 2026 सीज़न तक है, तो अगर Chennaiyin FC उनको साइन करना चाहेगी तो उन्हें काफ़ी अच्छी ट्रांसफ़र फ़ी पे करना पड़ेगा केरला ब्लास्टर्स को।
अगली अपडेट निकल के आ रही है मोहम्मडन एससी के 22 year old forward David Lalhlansanga से रिलेटेड। तो मैं आप सभी को बता दूं कि डेविड ने ये सीज़न 18 मैचेस खेलते हुए सेवन गोल कंट्रीब्यूशन प्रोवाइड किया है मोहम्मडन एससी के लिए और इसलिए अभी करंटली अपडेट निकल के आ रही कि ईस्ट बंगाल एफसी ने almost as a pre contract पे डेविड की साइनिंग कंप्लीट कर ली है और हमें next season David East Bengal FC के लिए खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। और मेरे हिसाब से तो ये काफ़ी अच्छी साइनिंग है ईस्ट बंगाल एफसी के लिए। अब देखने वाली बात ये रहेगी कि East Bengal FC next season David को कितना गेम टाइम देती है और अगर वो डेविड को गेम टाइम नहीं देते हैं तो ये एक वेस्ट ऑफ टैलेंट साइनिंग होगी, क्योंकि डेविड का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था मोहम्मडन एससी के साथ और वहाँ पर उन्हें रेगुलर गेम टाइम भी मिलता था। अगली अपडेट निकल के आ रही है सेंट्रल कोस्ट मरीनर्स के 30 year old centre back Brian Kaltak से रिलेटेड। तो करंटली ब्रियान कलतक का परफॉर्मेंस ए लीग में काफ़ी अच्छा रहा है सेंट्रल कोस्ट मरीनर के साथ और अभी अभी एक र्यूमर निकल के आई थी कि ब्रियान कलतक ने इंटरेस्ट दिखाया है इंडियन सुपर लीग खेलने के लिए। और मैं आप सभी को बता दूं कि मोहन बगान सुपर जायंट्स उनके साथ कांटेक्ट में है। हालांकि ये डील होना काफ़ी कम चांसेस है इस डील का कंप्लीट होने का, लेकिन फिर भी मैं आप सभी को एक अपडेट दे रहा हूं और आप इसे एक र्यूमर के तरह ट्रीट कर सकते हैं। अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है मोहन बगान सुपर जायंट्स के 25 ईयर ओल्ड फॉरवर्ड लिस्टन कोलासो से रिलेटेड। तो मैं आप सभी को बता दूं कि ये एक र्यूमर अपडेट है और आप इसे एक र्यूमर के तरह ही ट्रीट करना। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि करंट सीज़न में second half of the ISL में लिस्टन कोलासो को उतना ज़्यादा गेम टाइम नहीं मिल रहा है और अभी अभी एक र्यूमर निकल के आई है कि एफसी गोवा ने इंटरेस्ट दिखाया है लिस्टन कोलासो को साइन करने के लिए। और मैं आप सभी को ये भी बता दूं कि लिस्टन कोलासो का कॉन्ट्रैक्ट मोहन बगान सुपर जायंट्स के साथ 2027 सीज़न तक है। तो मुझे नहीं लगता कि गोवा इतना ज़्यादा ट्रांसफ़र फ़ी पे करके लिस्टन कोलासो को साइन कर पाएगी। और अगर गोवा में खेलते भी है लिस्टन कोलासो नेक्स्ट सीज़न तो मोस्ट प्रोबेबली वो एज अ लोन डील पे खेलेंगे, लेकिन मेरे हिसाब से तो ये डील होना बहुत ही मुश्किल है और आप इसे एक र्यूमर की तरह ही ट्रीट करें। अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है ओडिशा एफसी के 33 year old Spanish centre back Carlos Delgado से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि लास्ट तीन सीज़न से कार्लोस डेलगाडो ओडिशा एफसी के लिए खेल रहे हैं और उनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है ओडिशा एफसी के लिए। और अभी अभी करंटली एक अपडेट निकल के आई है कि केरला ब्लास्टर्स करंटली टॉक्स में है कार्लोस डेलगाडो को साइन करने के लिए। और मैं आप सभी को ये भी बता दूं कि कार्लोस डेलगाडो अभी ये सीज़न ख़त्म होते ही फ्री एजेंट बन जाएंगे, तो उन्हें Kerala Blasters as a free agent sign कर सकती है अगर साइन करना चाहती है। और मेरे हिसाब से तो ये काफ़ी अच्छी साइनिंग होगी केरला ब्लास्टर्स के लिए, क्योंकि कार्लोस डेलगाडो काफ़ी इम्प्रेसिव प्लेयर हैं और उनका ये सीज़न का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है ओडिशा एफसी के साथ। अब देखते हैं कि केरला ब्लास्टर्स कार्लोस डेलगाडो की साइनिंग कंप्लीट कर पाती है या फिर नहीं।
अगली अपडेट निकल के आ रही है हैदराबाद एफसी के 23 year old centre back Alex Saji से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि हैदराबाद एफसी ये सीज़न यंग स्क्वाड के साथ खेल रही है और इसलिए अभी एलेक्स साजी को काफ़ी अच्छा गेम टाइम मिल रहा है हैदराबाद एफसी में। और उन्होंने, मैं आप सभी को बता दूं कि काफ़ी क्लब्स को इम्प्रेस किया है और काफ़ी क्लब्स इंटरेस्टेड भी है उनको साइन करने के लिए। और अभी अभी करंटली एक अपडेट निकल के आ रही है कि ईस्ट बंगाल एफसी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस्ड हुई है एलेक्स साजी के करंट परफॉर्मेंस से और वो इंटरेस्टेड है एलेक्स साजी को साइन करने के लिए। अब देखने वाली बात रहेगी कि ईस्ट बंगाल एफसी उनकी साइनिंग कंप्लीट कर पाते हैं या नहीं, क्योंकि मैं आप सभी को बता दूं कि एलेक्स साजी का कॉन्ट्रैक्ट 2025 सीज़न तक है हैदराबाद एफसी के साथ और जो नए इन्वेस्टर्स आ रहे हैं नेक्स्ट सीज़न के लिए हैदराबाद एफसी में, उनका मेन एम यही है कि जिन्हों जो जो यंग प्लेयर ने इस सीज़न इम्प्रेस किया है उनको रिटेन करें या फिर उनको संभाल कर रखे और किसी और क्लब में ना जाने दें। तो मुझे नहीं लगता है कि एलेक्स साजी को ईस्ट बंगाल एफसी वैसे भी साइन कर पाएगी और ऊपर से एलेक्स साजी का कॉन्ट्रैक्ट 2026 सीज़न तक है हैदराबाद एफसी के साथ। अब देखने वाली बात रहेगी कि ईस्ट बंगाल एफसी उनको साइन कर पाती है या फिर नहीं। अगली अपडेट निकल के आ रही है 23 ईयर ओल्ड बेंगलुरु एफसी के डिफेंसिव मिडफील्डर सुरेश सिंह से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि सुरेश सिंह कितने अच्छे प्लेयर हैं, वो नेशनल टीम में भी अपनी जगह फिक्स करके रखे हैं। और मैं आप सभी को बता दूं कि करंटली एक अपडेट निकल के आ रही है कि ईस्ट बंगाल एफसी इंटरेस्टेड है सुरेश सिंह को साइन करने के लिए। हालांकि मुझे नहीं लगता कि वो सुरेश सिंह को साइन कर पाएंगे, क्योंकि पहली बात तो सुरेश सिंह का कॉन्ट्रैक्ट 2028 सीज़न तक है बेंगलुरु एफसी के साथ और ऊपर से दूसरी बात कि उनको रेगुलर गेम टाइम मिल रहा है बेंगलुरु एफसी में ही, तो मुझे नहीं लगता कि वो ईस्ट बंगाल एफसी को ज्वाइन करेंगे। और मुझे ये भी नहीं लगता कि ना कि बेंगलुरु एफसी भी उन्हें जाने देगी, क्योंकि सुरेश सिंह काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है बेंगलुरु एफसी के टीम के लिए। अब देखते हैं कि आगे क्या होता है और जैसे कोई अपडेट आएगी मैं आप सभी को बता दूंगा, तो प्लीज़ उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। अगली अपडेट निकल के आ रही है Northeast United FC fans के लिए। तो जैसे कि मैंने आप सभी को कल के वीडियो में बताया था कि नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी ने एक आई लीग के मिडफील्डर की साइनिंग कंप्लीट कर ली है, तो मैं आप सभी को बता दूं कि वो अपडेट आ चुकी है और जिस मिडफील्डर को नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी ने साइन किया है वो है 23 ईयर ओल्ड लालरिनफेला, जो कि ऐज़वाल एफसी के लिए खेलते हैं और उनका परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा रहा है ऐज़वाल एफसी के साथ। उन्होंने ये सीज़न 5 गोल कॉन्ट्रीब्यूशंस प्रोवाइड किया है ऐज़वाल एफसी के लिए और मेरे हिसाब से तो ये काफ़ी अच्छी साइनिंग है नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के लिए। अगली अपडेट निकल के आ रही है केरला ब्लास्टर्स के मैनेजर इवान वुकोमानोविक से रिलेटेड। तो जैसे कि कुछ दिन पहले अपडेट आया था कि इवान केरला ब्लास्टर्स को छोड़ सकते हैं क्योंकि उनके पास कुछ यूरोपियन क्लब्स के ऑफर है। तो मैं आप सभी को बता दूं कि एक बहुत ही अच्छी अपडेट निकल के आई है केरला ब्लास्टर्स फैंस के लिए। सुनने में आ रहा है कि next season Ivan Vukomanovic Kerala Blasters के साथ ही कंटिन्यू करेंगे और उन्हें ज़रा भी इंटरेस्ट नहीं है केरला ब्लास्टर्स छोड़ने में। वो कहते हैं कि केरला ब्लास्टर्स काफ़ी क्लोज है उनके हार्ट के और उनके सपने में भी कभी ये ख्याल नहीं आया कि वो केरला ब्लास्टर्स को छोड़ेंगे।
तो इस बयान से ये साबित होता है कि next season Ivan Vukomanovic Kerala Blasters के साथ ही कंटिन्यू करेंगे। तो दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन कर दें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय फुटबॉल।